दोस्तों नमस्कार। आज आपको अपने चैनल EXAM CRACK में BIHAR DAROGA का जो CROWN BOOK का मॉडल प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है, इसका सेट नंबर 10 का आज सोल्यूशन कराया जाए। वीडियो में लास्ट तक बने रहे, जिससे कि आपको आने वाले एग्जामिनेशन के लिए BIHAR DAROGA, BIHAR POLICE या और भी कोई भी एग्जामिनेशन के लिए जीके, जीएस या करंट अफेयर का प्रश्न रहता है तो उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद करेगा यह प्रैक्टिस सेट। आइए एक नंबर से शुरुआत करते हैं और इससे पहले आपको करवाया गया यदि आप नहीं देखे हैं तो उस सेट आप देख सकते हैं पहले लिस्ट में जा करके, और अच्छा लगे तो लाइक शेयर अवश्य करें। आइए एक नंबर पर से शुरुआत करते हैं। चतुर्थ बौद्ध संगीति परिषद कहाँ हुई थी? तो पहला हुआ था, सॉरी, चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी किसके अध्यक्षता में हुआ था या किसके शासनकाल में? तो शासनकाल में बताना है। तो पहला हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में, दूसरा हुआ था कालाशोक के शासनकाल में, तीसरा हुआ था अशोक के शासनकाल में और चौथा हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों के लिए प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? तो कौशाम्बी है। ऑप्शन हो, हो जाएगा क्या? बी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या तीन नंबर करा, निम्नलिखित में से किसने हून शासक मिहिर कुल को पराजित किया था? तो यशोधर्मन ने जो है मिहिर कुल को पराजित किया था। अगला प्रश्न है, कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं काबुलियत व्यवस्था की शुरुआत किया था? तो शेरशाह सूरी के द्वारा शुरुआत किया गया था। बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? बीबी का मकबरा औरंगाबाद में, और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो औरंगजेब ने करवाया था। इसकी पत्नी था इस रबिया उद दौरानी के मकबरा है। कर मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट मोहम्मद शाह था। नादिर शाह आक्रमण करने के बाद मयूर सिंहासन को लूट कर ले चला गया था। निम्नलिखित सूची एक सूची दो में से कौन सा सुमेलित है? सुमेलित करना है। तो करा नाना साहब कहाँ से थे? तो नाना साहब जो थे वह कानपुर से थे। एक का हो जाएगा दो नंबर। उसके बाद करा मनी रामदत्त असम से थे, तो इसका हो जाएगा चार नंबर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? और उसके बाद नवाब हमीद अली खान कहाँ से थे? तो यह दिल्ली से थे। और मौलवी अहमद उल्ला जो है लखनऊ से थे। आंसर हो जाएगा D number option, option number D हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी का पहला सभापति बना था? गदर पार्टी की जो पहला सभापति बने था सोहन सिंह भाकना, जबकि गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल के द्वारा 1913 ईस्वी में किया गया था। कांग्रेस ने पहली बार भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया था कब? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर अधिवेशन में। करा कि इसमें से कौन कौन सा सुमेलित है जो बताना। तो करा कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था 1775 ईस्वी से बेरासी ईस्वी में हुआ था, तो एक नंबर गलत हो जाएगा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था या मैसूर युद्ध, यह 1790 से बानवे में, दो नंबर सही है। अगला ऑप्शन देखते हैं।
कह रहा है कि प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से छब्बीस, यह भी सही है। अगला कह रहा है कि द्वितीय सिख युद्ध, दूसरा जो सिख युद्ध हुआ था वह था 1848 से उनचास ईस्वी में। तो आंसर रहेगा चार नंबर गलत है, या तीन की जगह चार होगा, चार गलत हो जाएगा। दो और तीन सही है, दो तीन ऑप्शन नंबर डी में सही है। संख्या देखते हैं, भारत और चीन के उत्तर पूर्वी सीमा का सीमांकन कौन सा रेखा करता है? तो मैकमोहन रेखा करता है। डुरंड रेखा पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच है और रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच है। बोडो निवासी है, कहाँ निवास करता है? तो यह गारो पहाड़ियाँ पर निवास करता है। निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? तो यह सियाचिन ग्लेशियर है जो सबसे बड़ा ग्लेशियर है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है, सही बताना है। तो इंद्रावती नदी यह छत्तीसगढ़ में पड़ता है। भीमा नदी, भीमा नदी जो है तमिलनाडु में ना होकर के यह महाराष्ट्र से निकलता है। और लूनी नदी राजस्थान, यह जो है सही है। घाट प्रभा नदी यह जो है महाराष्ट्र में और कर्नाटक में प्रवाहित होता है। तो आंसर रहेगा क्या? सी नंबर। लावा मिट्टियाँ पाई जाती है कहाँ? लावा मिट्टियाँ जो पाई जाती है वह मालवा के पठार में पाया जाता है। टिहरी बांध बना है किस पर? टिहरी बांध जो बना है भागीरथी नदी पर बना हुआ। आंसर क्या हो जाएगा? D number option. गन्ने में शर्करा की मात्रा घट जाती है यदि क्या हो जाए, यदि पकने की अवधि में पाला गिर जाएगा तो गन्ना में जो शर्करा मिठास की मात्रा काफ़ी कम हो जाएगा। निम्नलिखित में से किन जिलों में भारत की सबसे बड़ी अभ्रक मेखला पाई जाती है? तो यह हजारीबाग, गया, मुंगेर। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर में। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो गलत पता ना, तो भिलाई जो है यह छत्तीसगढ़ में पड़ता है, मध्य प्रदेश यह गलत हो जाएगा। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में, जमशेदपुर झारखंड में, राउरकेला उड़ीसा में। आंसर रहेगा ए नंबर। करा भारत के रेल मंत्रालय की बुलेट ट्रेन चलाने की योजना है, यह कहाँ से कहाँ के बीच चलेगा? तो यह मुंबई से अहमदाबाद के बीच चलाया जाएगा। और सूरत इसका जो है मेट्रो बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन सूरत निर्माण किया जा रहा है। निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें देशों की संख्या अधिकतम है? तो अफ्रीका महाद्वीप में चौवन देश है, जबकि यूरोप में जो है इक्यावन देश है। तो सबसे अधिक हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप में ही चौवन देश। और एशिया है तो एशिया महाद्वीप में जो है टोटल पचास अड़तालीस देश है और दक्षिण अमेरिका में चौदह देश है। तो आंसर क्या हो जाएगा? एशिया में अड़तालीस देश और फिर दक्षिण अमेरिका में चौदह देश है। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि निम्नलिखित जोड़ों में से राज राष्ट्र और राजधानी सुमेलित नहीं, गलत है जो बताना। चिली के सेंटियागो सही है, अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स सही है, उत्तरी कोरिया का सियोल ना होकर के यह जो है दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है, जबकि उत्तर कोरिया का प्योंगयांग है।
प्योंगयांग उत्तर कोरिया की राजधानी है। इथोपिया की राजधानी अदीस अबाबा, सही आंसर रहेगा सी नंबर। अगुलहास धारा चलती है कहाँ? यह हिंद महासागर में चलती है। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सा है? तो यह हो जाएगा लेक सुपीरियर, ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। अगला प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? तो यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान संविधान में मौलिक कर्तव्य को कब सम्मिलित किया गया था? मौलिक कर्तव्य को बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया था। आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व राज्य किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? तो एच डी देवगौड़ा जो है यह जो है मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किए हैं, कहाँ के? तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री के तौर पर काम किए हैं। पी वी नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर कार्य किए हैं। मोरारजी देसाई यह महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के तौर पर काम किए हैं, जबकि चंद्रशेखर जो है कहीं भी मुख्यमंत्री नहीं बने थे। आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। भारतीय संसद में सम्मिलित होता है कौन कौन? राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? तो यह सर्वोच्च न्यायालय को है। निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो विधान परिषद कहाँ नहीं है? तो बिहार टोटल छः राज्यों में है, बिहार में है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, यूपी में है और आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में। यही टोटल छः राज्यों में, जबकि राजस्थान में नहीं है। क्या संविधान के अंतर्गत भारतीय संघ के राज्य विदेशी ऋण सीधे लेने की शक्ति रखते हैं? तो नहीं, कोई भी राज्य विदेश से कोई भी सीधे ऋण नहीं ले सकता और भारत सरकार के समझौता के तहत ही ले सकता है। हमारे देश के प्रथम लोकपाल कौन बने? तो प्रथम लोकपाल जो है पिनाकी चंद्र घोष थे, जबकि वर्तमान में दूसरे लोकपाल बने हैं वह प्रदीप कुमार मोहंती बने हैं। निम्न में से कौन सा एक संवैधानिक संशोधन मौलिक कर्तव्य से संबंधित है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन, जबकि चौवालीसवां संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। अगला प्रश्न करा, दस दिसंबर को मनाया जाता है क्या? दस दिसंबर को मनाया जाता है मानवाधिकार दिवस। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर। जबकि विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। यूएन दिवस मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को और उसी दिन पोलियो दिवस भी मनाया जाता है। मजदूरी दिवस के रूप में एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है। आंसर रहेगा ए नंबर। यूएन द्वारा सन कौन सा ईस्वी को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में मनाया था? तो यह जो है उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया था। अगला करा, निम्नलिखित में से कहाँ सदाबहार वन पाया जाता है? सदाबहार वन पश्चिमी घाट में और पूर्वी हिमालय क्षेत्र में पाया जाता है और अंडमान निकोबार में।
डार्लिंग नदी किस देश में है? डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया में है। वन डे वंडर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सुनील गावस्कर हो जाएगा। हिंदू वृद्धि दर किस दर, हिंदू वृद्धि दर किस वृद्धि दर से संबंधित है? तो राष्ट्रीय आय से संबंधित है। इसका हिंदू वृद्धि दर शब्द जो है प्रोफेसर राजकृष्णा के द्वारा दिया गया था। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? तो यह दसवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू किया था। यह शुरुआत हुआ था 2005 ईस्वी में, जबकि दसवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल जो था 2002 ईस्वी से सात ईस्वी के बीच था। आंसर हो जाएगा सी नंबर। मैथ का प्रश्न है, इसका आंसर बता दिया जा रहा है। फोर्टी वन नंबर का आंसर हो जाएगा ए नंबर सत्रह वर्ष। फोर्टी टू का आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन पचास। फोर्टी थ्री का आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन एक सौ बासठ। फोर्टी फोर का आंसर हो जाएगा नौ सौ पच्चीस B number option. Forty five का आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, जबकि इसमें क्वेश्चन में यहाँ पे सुधार करना पड़ेगा, तैंतीस हज़ार हो जाएगा और आंसर हो जाएगा B number option. Forty six number देखते हैं, कैरोटीन मुख्य भाग है, तो कैरोटीन में जो है विटामिन ए मुख्यतः पाया जाता है। भोर का तारा किसे कहा जाता है? भोर का तारा जो है बृहस्पति सॉरी शुक्र ग्रह को कहा जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। हाइड्रोफोबिया रोग होता है किससे? या विषाणु से होता है, खास करके कुत्ता को काटने से होता है और हाइड्रोफोबिया रोग में जल से डर लगने लगता है। चेचक के टीके की खोज किसने किया था? चेचक के टीका की खोज एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकने पर अधिकतम क्षैतिज दूरी तय करें? यदि एक वस्तु को यहाँ से हम फेंक रहे हैं तो वह अधिकतम दूरी कब तय करेगा? जब 45 डिग्री से फेंकेंगे तब यह अधिकतम दूरी पर जाएगा। आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। एक जूल बराबर है, एक जूल बराबर दस के पावर सात अर्ग होता है। नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, जबकि इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, ब्यूटेरिक अम्ल मक्खन में पाया जाता है, फॉर्मिक अम्ल चींटी में पाया जाता है। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? पूना में स्थित है। आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या, सबसे छोटा फूल कौन सा है? सबसे छोटा फूल होता है बुल्फिया और सबसे बड़ा फूल रेफ्लेसिया। आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। गोलाकार प्रोटीन का उदाहरण कौन सा है? तो एल्बुमिन जो है गोलाकार प्रोटीन का उदाहरण है। कॉस्मिक किरणों की खोज किसने किया था? कॉस्मिक किरण की खोज जो है विक्टर हेस के द्वारा किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर। मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का था? मानव मस्तिष्क लगभग साढ़े तेरह सौ ग्राम का होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? परमाणु बम का आविष्कार रॉबर्ट ओपेनहाइमर के द्वारा किया गया था।
अगला प्रश्न क्या है, रक्त परिवहन की खोज किसने किया था? रक्त परिवहन की खोज विलियम हार्वे के द्वारा किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर। नाशपाती का खाने योग्य भाग क्या है? नाशपाती का जो खाने योग्य भाग होता है गुद्देदार पुष्पासन होता है। क्वेश्चन संख्या इकसठ नंबर देखते हैं। कह रहा है कि एक केशनली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक अधिक ऊंचाई तक चढ़ता, इसका कारण क्या है? तो तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा ज़्यादा। आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न करा कि एक मजदूर रेल की पटरी पर कार्य कर रहा था। एक लड़का कुछ दूरी पर अपनी कान पटरियों पर रखकर जब मजदूर द्वारा की जाने वाली हथौड़े की आवाज़ को सुनता है तो उसे दो बार आवाज़ें सुनाई देती। इसका कारण क्या है? तो ध्वनि का वेग जो है इस्पात में वायु की अपेक्षा अधिक होती है, इसलिए एक बार इस्पात के द्वारा ध्वनि सुनाई देता और एक बार वायु के चाल में सुनाई देता, इसलिए दो बार सुनाई देता। आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। निम्नलिखित में से गैस युग्मों में से किसका मिश्रण जो है खानों में जो खदान होता है वो खानों में अधिकतर होने वाले विस्फोट का कारण बनता है? तो मीथेन जब वायु से संपर्क में आता है तो विस्फोट होता है। आंसर हो जाएगा सी नंबर। एपीफाइट वे पौधे हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर रहते हैं यांत्रिक सहारा के लिए। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर, यांत्रिक अवलंबन के लिए। अगला करा इनमें से कौन सा सूक्ष्म जीव जो है कीटनाशक है? तो बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो है एक सूक्ष्मजीव कीटनाशक है। अगला प्रश्न करा कि हाल ही में कितने डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया है? कितने के जगह किसने हो जाएगा? किसने डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया है? तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया और इसका उद्घाटन गुजरात के गांधीनगर से किया गया। वित्त मंत्रालय के अनुसार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की बिक्री के लिए जीएसटी दर कितनी है? तो जीरो परसेंट कर दिया गया था, क्योंकि आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जाता था, इसलिए हर घर तिरंगा अभियान चलाया गया था, इसलिए जीरो परसेंट कर दिया गया है। हाल ही में खबरों में रहा जागृति किस क्षेत्र से संबंधित है या शुभंकर है? तो यह राष्ट्रीय उपभोक्ता जागरूकता के लिए है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? D number option. अगला प्रश्न करें कि अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म घोषित किया गया सोरा राई पोट्टू, तो यह किस भाषा का फिल्म है? तो यह जो फिल्म सोरा राई पोट्टू घोषित किया गया है यह जो है तेलुगु फिल्म है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिशन कुशल कर्मी योजना लॉन्च किया है? तो दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है। करा संयुक्त राष्ट्र संघ में वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में मनाने के लिए भारतीय प्रस्ताव को कितने देशों का समर्थन किया था? तो इसमें टोटल बहत्तर देशों ने किया था, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर, सत्तर से अधिक देशों के द्वारा किया गया था समर्थन।
अगला प्रश्न क्या है, पीची वन्यजीव अभ्यारण्य, पीची वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहां एक नई डेमसे डेमसेल फ्लाई प्रजाति प्रोटिस्टिक्टा एनामलाइका देखी गई है, यह किस राज्य में पड़ता है? तो केरला राज्य में पड़ता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? C number. National green tribunal ने कचरा प्रबंधन नियमों के उल्लंघन के चलते किस राज्य पर पैंतीस सौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया? पश्चिम बंगाल को लगाया गया। नौसेना के नए ध्वज में किस आकृति के अंदर राष्ट्रीय प्रतीक है? तो यह नीला अष्टकोण के अंदर जो है राष्ट्रीय प्रतीक है। सीमा सड़क संगठन किस राज्य में इस्पात स्लैग का निर्माण करेगा? तो यह अरुणाचल प्रदेश में किया जा रहा है। मंथन मंच भारत सरकार द्वारा किस उद्देश्य के लिए शुरू किया गया है? तो यह आर एंड डी में सहयोग के लिए मंथन मंच शुरू किया गया है। किस संस्थान ने privatisation of public sectors bank and alternative perspective शीर्षक से एक लेख जारी किया है? तो यह आरबीआई के द्वारा जारी किया गया है। पिच ब्लैक हवाई युद्धाभ्यास का मेजबान कौन सा देश रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया देश रहा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। इसमें टोटल बारह देश सॉरी सत्रह देश ने भाग ले रहा पिच ब्लैक में। हाल ही में असम के किस राष्ट्रीय उद्यान को पर्यटकों के लिए फिर से खोल दिया गया? मौसम परिवर्तन के कारण कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया गया था और बाद में फिर खोल दिया गया है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। हाल ही में किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय से संन्यास लिया? महिला क्रिकेट अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है तो झूलन गोस्वामी। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो तेईस सितंबर को मनाया जाता है, जबकि उन्नीस सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया जाता है, इक्कीस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है, पंद्रह सितंबर को इंजीनियर्स दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि सैफ महिला चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो सैफ महिला चैंपियनशिप बांग्लादेश के द्वारा जीत दर्ज किया गया है। श्री महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो यह उज्जैन में स्थित है और क्षिप्रा नदी पर स्थित है। पहली बार किस सशस्त्र बल के लिए अधिकारियों के लिए हथियार प्रणाली शाखा को मंजूरी दी गई है? तो यह जो है भारतीय वायुसेना के अधिकारियों के लिए मंजूरी दी गई है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा वायुसेना अधिकारी, ए नंबर ऑप्शन। भारत के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने नियुक्त किया गया है? तो यह बना है डी वाई चंद्रचूड़। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर। वैज्ञानिकों ने किस देश में एक नए पारिस्थितिकी तंत्र द ट्रैपिंग जोन की खोज की है? तो यह द ट्रैपिंग जोन की खोज जो किया गया है मालदीव में। किस देश के राष्ट्रपति को भारत के गणतंत्र दिवस 2023 के समारोह के लिए मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था? तो मिस्र के राष्ट्रपति थे अब्दुल फतेह अल सीसी। कह रहा है कि भारतीय ओलंपिक संघ की महिला अध्यक्ष कौन बनने वाले? भारतीय संघ ओलंपिक संघ की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है वह है पीटी उषा।
किस राज्य को स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा प्राप्त होगी? तो पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा प्राप्त होगी तेलंगाना राज्य में। भारत ने 2022 के किस देश के शीर्ष पर्यटन बाजार के रूप में बढ़त बनाई है? तो मालदीव बनाया। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला कह रहा है कि एरो इंडिया 2023 किस शहर में आयोजन किया गया है? तो एरो इंडिया 2023 का जो आयोजन किया गया, एशिया का सबसे बड़ा एरो शो था, यह बेंगलुरु में आयोजन किया गया। इसका उद्घाटन मोदी जी के द्वारा किया गया था। टी ट्वेंटी मैच के दौरान सबसे बड़ी दर्शकों की उपस्थिति के लिए किस क्रिकेट शासी निकाय ने Guinness book of world record बनाया है? तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने। हिंदी दैनिक आर्यावर्त का प्रकाशन कब से शुरू हुआ था? इसका प्रकाशन 1941 ईस्वी से शुरू हुआ था और इसका शुरुआत दरभंगा जिला बिहार से किया गया था। हरिहर क्षेत्र मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो हरिहर क्षेत्र मंदिर जो है गंडक नदी के तट पर स्थित है और हरिहर क्षेत्र का मेला गंडक नदी के तट पर ही लगता है, जो कि सोनपुर मेला के नाम से प्रसिद्ध है। पटना साहिब में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? तो दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था और इनका जन्म सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। निम्न में से किसने सुलभ तकनीक आंदोलन शुरू किया था? सुलभ तकनीक आंदोलन बिंदेश्वर पाठक के द्वारा शुरू किया गया था और इसका शुरुआत 1970 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। बिहार में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं और राज्यसभा के 16 सीटें हैं। अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि उनतीस अगस्त 2022 को बिहार के किस खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ज्योति कुमारी को सम्मानित किया गया है। अक्टूबर 2022 को बिहार सरकार ने बिहार राज्य बाल श्रमिक आयोग का गठन किया। इस आयोग में अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी किसे दी गई है? तो चक्रपाणि हिमांशु को दिया गया है। करा बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद बिहार के कितने जिलों में ग्रेडेड एक्शन प्लान लागू करेगा? तो ये टोटल 25 जिलों में लागू करेगा। सेट का लास्ट प्रश्न था। अगला सेट आपको जल्द उपलब्ध कराया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे थैंक यू, धन्यवाद। अपने दोस्तों में शेयर अवश्य करते रहें।